मथुरा के नौहझील स्थिति श्री झाड़ी हनुमान के प्रसिद्ध मंदिर में साधुओं को नशीला पदार्थ देकर की लाखों की लूट। जनपद मथुरा के थाना नौहझील क्षेत्र में बीती रात्रि सिद्धस्थली श्री झाड़ी hanuman mandir पर अज्ञात बदमाशों ने धावा बोल दिया। बदमाशों ने वारदात से पहले मंदिर पर सो रहे मुख्य महंत रामरतन दास सहित 5 अन्य साधुओं को नशीला पदार्थ देकर बेहोश कर दिया और दान से आई सारी नकदी लेकर फरार हो गए। मंदिर में लूटपाट की सूचना से क्षेत्र में हड़कंप मच गया। मंदिर में लाखों की लूट की सूचना पर एसपी देहात श्रीशचंद मौके पर पहुंच गए और अधीनस्थों को जल्द ही लूट का खुलासा करने के आदेश दिए। बदमाशों ने मंदिर के मुख्य महंत रामरतन दास की अलमारी में रखे तीन लाख चालीस हजार रुपए की नकदी व मुख्य मंदिर के दो दान पात्रों से भी रुपए लूट ले गए। बदमाश इतने शातिर थे कि अपनी पहचान छुपाने को मंदिर में लगे cctv कैमरे की डिवाइस भी अपने साथ ले गए। नौझील थाना प्रभारी लोकेश भाटी ने बताया कि छह महंत बेहोशी की हालत में मिले हैं, जिनकी सूचना सीएचसी प्रभारी को दी गई है। मेडिकल टीम मौके पर पहुंचकर बेहोश पड़े साधुओं के इलाज में जुट गई है। वहीं मंदिर के मुख्य महंत रामरतन दास ने बताया कि मेरी अलमारी में तीन लाख चालीस हजार रुपए रखे थे और उसके साथ ही मुख्य मंदिर की दान पात्र पेटी से भी लगभग पच्चीस से तीस हजार रुपए बदमाश लूट ले गए। लूट की वारदात के बाद मौके पर पहुंची फोरेंसिक टीम और डॉग स्क्वाड मामले की जांच में जुट गई है। ये देखना ये होगा कि प्रसिद्ध झाड़ी hanuman mandir पर हुई लूट का खुलासा पुलिस कितने समय में कर पाती है। उधर मंदिर में इस तरह की वारदात से श्रद्धालुओं में रोष है और उन्होंने घटना के जल्द खुलासे की मांग की है।
जी सर बताइए hanuman mandir पर चोरी हुई है क्या है पूरा मामला?
थाना नौहझील क्षेत्र अंतर्गत hanuman mandir में बीती रात में कुछ लोगों द्वारा यहाँ उपस्थित लोगों को कुछ विषाक्त पदार्थ दिया गया जिससे कि वे बेहोश हो गए और उस अवस्था में उनके द्वारा अलमारी तोड़ी गई है और कुछ धनराशि ले जाई गई है।
जी। जी।
अभी संबंधित व्यक्तियों द्वारा आकलन कर बताया जा रहा है, शीघ्र ही तहरीर लेते हुए अभी पंजीकृत किया जाएगा एवं अनावरण करते हुए बरामदगी सुनिश्चित की जाएगी।
तो सर कितने रुपए की चोरी हुई है यहाँ?
अभी प्रारंभिक दृष्टि से उन्होंने तीन लाख के लगभग बताया है और उन्होंने बताया कि इसको काउंट करके बताएंगे और शीघ्र ही वो तहरीर देंगे और तत्काल विधिक कार्रवाई सुनिश्चित की जाएगी।
जी। जैसा कि ये लोग बता रहे हैं कि यहाँ छः से सात साधु हैं जो कि बेहोश पाए गए हैं, क्या है मामला?
आ, आ, उनके द्वारा कुछ भोजन में विषाक्त पदार्थ लिया है आ, गया है। आ, इस आधार पर अभी तक जांच हो रही है। फॉरेंसिक टीम आ चुकी है और शीघ्र ही इस प्रकरण का खुलासा करते हुए बरामदगी सुनिश्चित की जाएगी और अभियुक्तों की गिरफ्तारी की जाएगी।
Bureau report, news hub Bharat.